बिहार के सीतामढ़ी का एक युवक अपनी पत्नी की हत्या के आरोप में जेल जाता है और जेल में लगभग छह महीने तक समय भी बिताता है, यानी कि छह महीने पहले जब उस व्यक्ति की पत्नी की हत्या हुई थी तो उस हत्या के आरोप में महिला के पति को गिरफ्तार किया गया था और छह महीने तक जब उसने जेल में समय बिता ली तो उसे पता चला कि उसकी पत्नी जिंदा है। इतना ही नहीं बल्कि आराम से अपने मायके में रह भी रही है और बिल्कुल सुरक्षित है, जिसे जानकर युवक सहित पुलिस और आसपास के लोग भी हैरान हो गए। और उसके बाद जैसे ही पुलिस को पत्नी के जिंदा होने की जानकारी मिली तो पुलिस ने इस पूरे मामले का खुलासा किया। आगे आपको सारी बातें बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. ये पूरा का पूरा मामला सीतामढ़ी के परिगामा गांव की है, जहां पर करीब सात महीने पहले ये दोनों दंपत्ति शहर से कमाकर बिहार लौट रहे थे और रास्ते में ही दोनों दंपत्ति के बीच लड़ाई होती है और पति अपनी पत्नी को मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर छोड़ देता है और खुद आगे निकल जाता है। इसी बीच जब लड़की के मायके वालों को पता चलता है कि अब उनकी बेटी का पति वापस गांव आया है, लेकिन उसके साथ उनकी बेटी नहीं आई है, जिसके बाद लड़की के परिवार वालों ने लड़की के घर जाकर बातचीत की और पूछा कि हमारी बेटी कहाँ है, तो लड़की का पति जवाब देने में असमर्थ रहा। उसने कहा कि मैंने तो मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर ही उसे छोड़ दिया था, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ है। जिसे सुनकर लड़की के घर वालों के होश उड़ गए और उन्होंने दहेज के लिए उनकी बेटी की हत्या करने के आरोप में बेटी के पति के साथ साथ घर वालों पर केस दर्ज करवाया और पत्नी की हत्या के आरोप में पति को जेल जाना पड़ा। ये घटना सीतामढ़ी की है और युवक का नाम शशि कुमार है और युवक की पत्नी जिसकी हत्या के आरोप में युवक जेल गया था उनका नाम हीरा देवी है। ये दोनों जब शहर से वापस अपने गांव आ रहे थे तो मुजफ्फरपुर रेलवे स्टेशन पर शशि ने हीरा को छोड़ दिया और अपने घर चला आया, जिसके बाद हीरा के घर वालों ने पति शशि कुमार को पत्नी की हत्या के आरोप में जेल में बंद करवाया और उसके साथ साथ उसके भाई संजय महतो और सास सुमित्रा देवी पर भी दहेज के लिए बेटी की हत्या का आरोप लगाया था। इस आरोप के बाद पुलिस अधिकारी मामले में कार्रवाई करते हुए शशि कुमार को हिरासत में ले लिए और उसके बाद कोर्ट ने आरोपी को जेल भेज दिया। आरोपी लगभग छह महीने से जेल में ही बंद था, लेकिन छह महीने बाद अचानक से ये खबर आती है कि जिस महिला के आरोप में युवक जेल गया था वो महिला बिल्कुल सुरक्षित अपने मायके में रह रही है। दरअसल बात ये हुई कि जब घर वालों ने बेटी की हत्या के आरोप में दामाद को जेल भेजा था तो उस वक्त बेटी घर नहीं आई थी और हीरा देवी का मायके नेपाल में है। मुजफ्फरपुर से नेपाल आने में महिला को लगभग दो तीन महीने का समय लग गया। महिला मानसिक रूप से थोड़ी अस्वस्थ है, जिस वजह से महिला को शशि ने जब मुजफ्फरपुर स्टेशन पर छोड़ दिया था तो वो नहीं समझ पा रही थी कि कैसे उसे अपने मायके जाना है। लेकिन किसी तरह दो तीन महीने इधर उधर करते हुए वो महिला अपने मायके नेपाल पहुंची। लड़की के घर वालों का कहना है कि बेटी कुछ ही महीने पहले वापस नेपाल आई है और हम लोग इस बात की जानकारी थाने में देने ही वाले थे। इस मामले में थाना अध्यक्ष जितेंद्र कुमार ने बताया कि शशि कुमार अपनी पत्नी हीरा देवी की हत्या के आरोप में जेल गए थे। जिस वक्त इस मामले की शिकायत की गई थी उस वक्त हीरा देवी के पिता विनोद कुमार ने बताया कि मेरी बेटी के शव का भी अंतिम संस्कार कर दिया गया है, लेकिन अब हीरा देवी तो बिल्कुल सुरक्षित है और अपने मायके नेपाल में रह रही है। जिसके बाद पुलिस ने इस मामले में कार्रवाई करते हुए महिला को स्थानीय न्यायालय में पेश किया है, जहां पर महिला से बयान भी लिए गए। फिलहाल इस मामले को लेकर अब तक कोई भी ठोस कार्रवाई नहीं की गई है। शशि कुमार अब तक जेल में ही है। ऐसे में अगर इस मामले को लेकर कोई भी अपडेट आता है तो हम आपको जरूर बताएंगे। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की खबरों के लिए Janta Junction देखते रहिए। धन्यवाद।